हेलो दोस्तों, ये देखिए मेरे फ़ोटोज़। इसमें आपको दिखाया जाएगा डिफरेंट डिफरेंट टाइप के फ़ोटोज़। यस, ये मेरी बर्थडे का फ़ोटो है, बर्थडे केक कितना अच्छा है, वेरी टेस्टी। और ये बर्थडे के बाद हम गए थे बरसाना राधा रानी के दरबार घूमने के लिए। और उसके बाद गए, ये है राधा रानी का मंदिर। जय हो बरसाने वाली की। ये कुछ पल दोस्त, दोस्तों के साथ। ये है फरीदाबाद की पहाड़ियों का नज़ारा और फरीदाबाद के पहाड़ी वाले हनुमान जी महाराज, माँ दुर्गा का मंदिर है वहीं हनुमान जी के पास में। फिर अगेन घर पे कुछ आराम फरमाते हुए आराम चैन की नींद, स्माइल। ये है हमारे पिताश्री। पिताश्री अपने बच्चों नाती पोतों के साथ में फोटोग्राफी शूटिंग करते हुए और मुझे अपना आशीर्वाद प्रदान करते हुए। ये देखिए बच्चे कितने खुश हो रहे हैं अपने दादाजी के साथ फ़ोटो खिंचाते हुए। ये बाबा मोहन राम के दर्शन करते हुए भिवाड़ी राजस्थान अलवर, मेरी मदर माता श्री पिताश्री मम्मी है वहाँ पे अपनी बहू के साथ। और ये बजरंगबली बाबा लौटते हुए। ये हैं हमारे कुछ दोस्त गांव में। और हैप्पी बर्थडे अजीत। यस, मूछों वाला स्टाइल, हाउ लुक्स फ्रेंड्स, मूछों की तारीफ ज़रूर करो। ये है गुजराती स्टाइल में चाय पीते हुए प्लेट में। यस, मूछों के साथ में डिफरेंट डिफरेंट टाइप के पोज लेते हुए। ये वापस हवाई यात्रा, ये पिताजी के साथ मूछों की कंपैरिजन। ये बहुचर माता बेचरा जी का मंदिर है। काफ़ी अच्छा शक्तिपीठ धाम है, यहाँ पर लोग आते हैं, मनोकामनाएं पूरी होती हैं। अगर आप लोगों को भी कभी मौका मिले तो ज़रूर आइए। और अब हम चल देते हैं गांधी जी से मिलने के लिए अहमदाबाद गांधी आश्रम।
ये सावर, साबरमती नदी का किनारा, साबरमती नदी में ये है हमारे गुजराती भाई कंकरिया झील। कंकरिया झील के किनारे पे बैठ करके कौशिक सर के साथ में फ़ोटो शूट कराते हुए। और ये है मानिक चौक का सुपर ग्वालियर डोसा। और ये है पाटड़ी का बाद्री धाम टेंपल और वहाँ के मनोमोहक दृश्य देखिए कितने सुंदर हैं। हम गए थे वहाँ देखने के लिए, काफ़ी अच्छा लगा, बड़े मनमोहक हैं। आपको भी कभी मौका मिले तो जाइए। Very nice, very beautiful, too much good. कभी भी मौका मिलता है तो ज़रूर जाने का। देखो एकदम गोल्ड प्लेटेड टेंपल है, कितनी सुंदर सुंदर कलाकृतियाँ हैं। देखने से लगता है कि भारत की संस्कृति कितनी महान है। और जब आप वहाँ जाओगे बड़ी एक शांति सुख की अनुभूति होती है। कितनी सुंदर प्रतिमा है देखिए भगवान की, और इनको देख करके तो मन मोहक हो जाता है। ऐसा लगता है कि यहाँ यहीं रहो, यहाँ से जाओ मत। सुंदर मूर्तियाँ हैं, बहुत ही प्यारी सुंदर मूर्ति हैं। बड़ी मधुर आवाज़ में यहाँ पर भजन हल्के हल्के सुर में चल रहे थे और हमने कम से कम दो तीन घंटे यहाँ पर लगाए, भगवान के दर्शन किए, जगह जगह पर गए। डिफरेंट डिफरेंट कलाकृतियाँ बनी हुई हैं। ये बजरंगबली, भगवान बजरंगबली की प्रतिमा है वहीं पे मंदिर बाणाद्री धाम में, पाटड़ी में। बहुत सुंदर है। और कई कलाकृतियाँ ऐसी बनी हुई हैं जिनके हमने फ़ोटो लिए हैं। छोटा छोटा संग्रहण है, बहुत काफ़ी अच्छा है, काफ़ी हद तक है, बड़ी सुंदर ऐसे लगता है जैसे नेचुरल कलाकृतियाँ हैं। और सुंदर गोल्ड प्लेटेड टेंपल है, एकदम ऐसे लगता है कि पूरा ही सोने से मढ़ा हुआ है। चारों तरफ उसके छोटे-छोटे गुम्बद टाइप के टेंपल हैं जो देखने में मनमोहक लगते हैं। और यहाँ पर जाकर के बड़ा एक सुख की अनुभूति प्राप्त होती है।
ये बाणेद्री धाम पड़ता है यहाँ से बेचराजी से अप्रॉक्स चालीस किलोमीटर के अप्रॉक्स है।
मंदिर आ जाएगा।
बीरमगाम से भी पैंतीस पैंतीस किलोमीटर है और अहमदाबाद से ये साठ पैंसठ किलोमीटर है और महेसाना से भी ये इतना ही साठ सत्तर किलोमीटर के अप्रॉक्स होगा। लेकिन प्लेस बहुत अच्छा है, घूमने लायक है। जब भी मौका मिले ज़रूर जाना। बहुत ही मनमोहक एरिया है। छोटी छोटी मतलब बड़ी छोटी छोटी मूर्तियाँ लेकिन बड़े सुंदर तरीके से बनी हुई हैं। मैंने बहुत सारे फ़ोटो कैप्चर किए हैं यहाँ पे, बहुत अच्छा लगा। ये साथ में मेरे।